हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंस्पायर स्कॉलरशिप के बारे में। तो फ्रेंड्स, फाइनली वीडियो आप सभी स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ आल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन इंस्पायर स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग आ चुके हैं इंस्पायर स्कॉलरशिप की वेबसाइट पर। काफ़ी सारे कमेंट्स लगातार आ रहे हैं कि सर हमने बैंक डिटेल अपनी सबमिट कर दी है, अब आगे का क्या प्रोसेस होने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक अपनी बैंक डिटेल यानी बैंक पासबुक और आधार कार्ड अपलोड नहीं किया है, कैसे अपलोड किया जाता है, इस टॉपिक पर पहले वीडियो आ चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन दिख रहा होगा आपको, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दिया गया है, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब आप अपना बैंक डिटेल सबमिट कर देते हैं, उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस होता है, आप अपना marksheet and performance report submit करते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट कह रहे हैं कि अभी हमारी मार्कशीट नहीं आई है। जिन स्टूडेंट की मार्कशीट आ गई है या जब कभी आपकी मार्कशीट आए तो आपको कैसे अपलोड करना है, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए स्क्रीन पर आपको ये दिख रहा होगा साइन इन का ऑप्शन, ये मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको क्या डालना है, यहाँ पर अपनी लॉगिन आईडी डालनी है, जो भी आपने पासवर्ड यहाँ पर जनरेट किया है वो पासवर्ड डाल लेना है। अगर आप बाई द बाई चांस अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। नीचे का आपको ऑप्शन दिख रहा होगा रीसेट पासवर्ड का, वहाँ पर क्लिक करके आप अपना नया पासवर्ड भी जनरेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं अपना लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड डाल देता हूँ एंड साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसे ही यूजर आईडी एंड पासवर्ड डालकर साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को आ जाता है। अब आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन दिख रहे होंगे, इंटर्नशिप, फॉलोशिप, फेलोशिप और फैकल्टी। आपको क्या करना है, स्कॉलरशिप के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप स्कॉलरशिप के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। लेफ्ट तरफ आपका आधार कार्ड नंबर, आपका बैंक डिटेल्स शो हो रहा होता है, अगर आप पहले से ऑलरेडी सबमिट कर दिए हैं। अगर नहीं किए हैं तो आप सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद में राइट साइड अगर आप देखेंगे तो राइट साइड में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा रिलेटेड लिंक का, उसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। View offer letter, print print application form, bank detail and document for BSc MSc और mentorship proof of MSc enrolment, ये काफ़ी ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। अब आपको यहाँ पर क्लिक करना है, चौथे ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, डॉक्यूमेंट्स फॉर बीएससी एमएससी। ये देखिए फ्रेंड, जैसे ही आप डॉक्यूमेंट फॉर बीएससी एमएससी के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। पहला ऑप्शन है डॉक्यूमेंट फॉर ईयर, यहाँ पर आपको ईयर चूज कर लेना है। अगर आप पार्ट वन में हैं, यानी बीएससी पार्ट वन के डॉक्यूमेंट लगा रहे हैं तो वहाँ यहाँ पर आप पार्ट वन चूज़ कर लेंगे। अगर आप बीएससी पार्ट टू में हैं तो आप पार्ट टू चूज़ कर लेंगे और अगर आप बीएससी पार्ट थर्ड में हैं तो आप तीन, अगर M S M S C part one, part two में जो भी जिस ईयर में है आप वहाँ पर चूज़ कर सकते हैं डॉक्यूमेंट फॉर ईयर। नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा मार्कशीट, तो आपको मार्कशीट भी लगाना है और आपको याद रखना है, ये देखिए नीचे लिखा है allowed format PDF maximum one M B, यहाँ पर केवल पीडीएफ फॉर्मेट ही मांगा जाता है। Upload marksheet of all semester in one year single page, आपको सिंगल पीडीएफ में, अगर आप सेमेस्टर वाइज पढ़ते हैं तो आपको सारे सेमेस्टर सिंगल पीडीएफ में लगाने हैं सारी मार्कशीट को। तो यहाँ पर आप अपना चूज कर लेंगे पार्ट वन पार्ट टू जो भी हो। उसके बाद जैसे ही आप अपलोड के ऑप्शन में यहाँ पर क्लिक करते हैं, मार्कशीट के सामने यहाँ पर मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर अपलोड के ऑप्शन में क्लिक करते हैं तो आपको ले जाता है ये कंप्यूटर के होम स्क्रीन पर, जहाँ भी आपने डॉक्यूमेंट स्कैन किया होगा मार्कशीट, वहाँ डॉक्यूमेंट ये एक एमबी का लगा देते हैं। उसके नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा performance report, ये देखिए performance report, थोड़ा मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको। performance report, ये देखिए आपको performance report भी यहाँ पर ऐड करनी है। performance report क्या है, कहाँ से डाउनलोड करते हैं, कैसे भरते हैं, इस टॉपिक पर एक विस्तृत वीडियो आ चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन दिख रहा होगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में full information with link provide किया गया है। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से performance report डाउनलोड भी कर सकते हैं और बताया भी गया है कि आपको कैसे भरना है जिससे कि कोई गलती ना हो। तो यहाँ पर अपलोड के ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो कंप्यूटर की होम स्क्रीन पर ले जाएगा और जहाँ भी आपने स्कैन डॉक्यूमेंट किया होगा वहाँ आप सिलेक्ट करके यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। जैसे आप दोनों डॉक्यूमेंट सिलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पर अपलोड हो जाता है। एक एमबी का आप फॉर्मेट आपको performance report का भी यहाँ पर मांगा गया है पीडीएफ फॉर्मेट में। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सबमिट एंड कैंसिल का बटन है। अगर आपको लगता है कुछ गड़बड़ हो गया है marksheet and performance report तो आप कैंसिल कर सकते हैं, अन्यथा अगर आपको लगता है कि सही आपने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है अपनी marksheet and performance report तो यहाँ पर आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आ जाता है we are processing your request और सीएम अप्रूव्ड के, यानी आपका वेरिफिकेशन प्रोसेस फिर स्टार्ट हो जाता है। वेरिफिकेशन प्रोसेस साधारणतया सात दिन में हो जाता है और आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये था तरीका बैंक डिटेल सबमिट करने के बाद अपनी मार्कशीट और performance report ऐड करने का तरीका। तो फ्रेंड्स फाइनली वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। और इंस्पायर स्कॉलरशिप से रिलेटेड अगर आपको कोई परेशानी है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है, अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और या फिर आप हमें पर्सनली ईमेल कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल आईडी दी गई है। फाइनली वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। स्क्रीन पर आपको चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करिएगा और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि Latest Update आपको सबसे पहले मिलते रहें। Thanks for watching and subscribe my channel.